किनवट के हम्बाल कॉलेनी से आपको बड़ी खबर दे रहा हूं दोस्तो और ये देख सकते हैं आप किनवट के हम्बाल कॉलेनी में 25 एप्रिल के दोपेर के टाइम 2 से डाही बजे के टाइम अचानक तुफान आने के वज़े से काफी घरों को नुकसान हुआ है जो टीन के घर होते हैं उनके टीन बहुत से उड़ गया है दोस्तो और जो कमपाउंड वाल के टीन होते हैं वो गिर गया है और देखिए यहां पर पानी भी बरसने के वज़े से साइकल अगेरा फसर ही है और कीचड बहुत जादा हो जाता है थोड़ी भी बारिशा ही तो और कई लोगों के कमपाउंड वाल तूट गया है किसके कमपाउंड वाल के टीन उड़ गया है किसके कमपाउंड वाल तूट कर बिखर गया है और कमपाउंड वाल को जो टीनों के दरवाजे भी होते हैं वो दरवाजे दो तीन घरों के जो बड़े पोल होते हैं चार्जिंग के लाइट के पोल वो गिर गए है और बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है और देख सकते हैं यहाँ पर लोगों के जो घरों के टीन वगेरा उड़ने के वज़े से लोग बहुत ज़्यादा दुखी दिखाए दे रहे हैं और यह अचानक दुपकाले में तूफान आने के वज़े से बारिश भी बहुत ज़्यादा थी तो यह बहुत खतरना और इस तरीके का तूफान अचानक आने बहुत ज़्यादा घरों को नुक्सान हुआ है और ये किनवट के हम्मल कॉलेनी से आपको न्यूज बड़ी न्यूज बता रहा हूं और कई जगा किनवट के बहुत से इलाकों में बहुत ज़्यादा घरों को नुक्सान हुआ है पर यह सिर्फ हमल कॉलेनी की बात आपको बता रहा हूं क्योंकि हमल कॉलेनी यह गरीब बस्ती है और हमल लोग रहते हैं और रोजी मज़ोरी करने वाले गरीब लोग रहते तो गरीब लोगों की बस्ती में बहुत जादा नुकसान हुआ है पुनच हमारे घंडी में लैन मीन सब का काम करते हैं रशीद भई क्या कर रहे हैं यहां पर करन्ड का खंबा घिर चुका है चार्जिंग का रशीद दिखा रहे हमारे खूड रहे हैं कर दो झाल झाल दोस्तो एक बहुती बड़ी खबर आपको बता रहा हूं किनवट के हमबाल कॉलेनी में बहुत ज्यादा तूफान आने के वज़े से अचानक तूफान आने के वज़े से कई लोगों को बहुत ज्यादा नुखसान हुआ है अभी के समाचार में बस इतना ही